आइए आज हम देखते हैं shahi paneer के लिए। shahi paneer के लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई में तेल लिया है और इसके बाद हम इसमें एक छोटी चम्मच भर के मक्खन डाल देंगे। आप मक्खन की जगह पर घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि हम shahi paneer बना रहे हैं तो इसमें मक्खन और घी बहुत ज़रूरी है। मक्खन को हमने तेल में इसलिए डाला है क्योंकि अगर हम मक्खन पहले डालते हैं तो वो जल जाएगा। तो यहाँ पर अब हम दो कटी हुई प्याजें डाल देंगे इसमें। यहाँ हमने 250 ग्राम paneer लिया है, इसलिए हमने दो बड़ी प्याज लिए। अब इसमें हम बड़ी इलायची डाल देंगे दो ठो, जिसको हमने क्रैक कर लिया है, और उसके साथ ही हम इसमें दो हरी इलायची भी मिला लेंगे। थोड़ी सी दालचीनी डालेंगे और इन्हीं खड़े गरम मसालों में अब हम यहाँ पर तीन से चार लौंग डाल देंगे इसमें और उसके बाद हम इसमें जीरे मिला लेंगे। जीरे के साथ ही अब इसमें हम अदरक डाल देंगे, लगभग एक इंच का टुकड़ा। साथ ही हम लहसुन डाल देंगे और बादाम, और इसमें हम मिला देंगे काजू भी। साथ में मैंने इसमें थोड़े से मगज के बीज और दो छोटी चम्मच भर फली के दाने भी ऐड किए हैं। और अब हम इसमें मिला देंगे टमाटर। यहाँ आपने अलग से एक कटोरी में दही लिया है, एक कटोरी भर, और दो बड़ी चम्मच भर इसमें हम धनिया पाउडर मिलाएँगे और साथ ही हम इसमें मिलाएँगे एक चम्मच भर कश्मीरी मिर्च, हल्दी पाउडर। कश्मीरी मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती है। थोड़ी सी गरम मसाला इसमें अच्छे से ऐड कर लेंगे ताकि ये जले नहीं। अगर हम इसमें दही डाल लेते हैं तो हमें shahi paneer में अलग से क्रीम डालने की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ हमारा प्याज वगैरह हल्का भून चुका था, तो हम दही वाला मिक्सचर इसमें मिला देंगे और इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे। एक बात और ध्यान रखनी है कि अगर आप प्याज आपने दो लिया है तो टमाटर आप चार लीजिए। अब हम मसाले में एक चम्मच भर के नमक डालेंगे। नमक डालते से ही मसाले हमारे अच्छे से पकने लग जाएँगे और जल्दी पकेंगे। मसाला भूनते समय हमें आंच को मीडियम रखनी है। अब हम इसमें दो चुटकी भर काली मिर्च ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने काली मिर्च का पाउडर इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो खड़ी वाली डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
ताकि हमने जो इसमें मसाला डाला है वो आपस में अच्छे से मिल जाए और ये पक जाए। तो यहाँ पर मसाला हमारा रेडी है, थोड़ा ठंडा हो चुका है तो इसे हम पीस लेते हैं मिक्सी के जार में। तो देखिए यहाँ पर मसाला हमारा पिस गया है। अब हम इस मसाले को एक छन्नी की सहायता से छना लेंगे ताकि इसमें एक भी रेशे बाकी ना रह जाए, क्योंकि हम shahi paneer बना रहे हैं, इसीलिए इसे छानना बहुत ज़रूरी है। अब हम उसी कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप ऑयल की जगह घी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें एक चम्मच भर कश्मीरी मिर्च और डालेंगे। और जो तैयार मसाला पेस्ट है हमारा छना हुआ, अब हम उसे डाल के सिर्फ दो मिनट के लिए भूनेंगे, क्योंकि मसाला तो हमारा पहले भी पक चुका है। अब हम इसमें खुशबू के लिए कसूरी मेथी को अच्छे से बारीक करके डाल देंगे और नमक भी मिला देंगे। जब ग्रेवी हमारी पकती है तो हमें ध्यान रखना चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा ऊपर उछलती है ताकि अब जल ना जाए। shahi paneer की शान बढ़ाने के लिए इसमें हम एक कप भर के दूध डाल देंगे फुल क्रीम वाला। आप चाहें तो मार्केट वाली क्रीम भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर घर का दूध लिया हुआ है। अच्छे से मिला देंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे paneer के पीसेस। paneer डालने के बाद हमें इसे लगभग पाँच मिनट तक अच्छे से पका लेना है। अगर आप हमारा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।